Hello student, welcome back to my channel. In this video, we will do chapter 7 from your previous book and the chapter name is People and Their Workplace. लोग और उनके काम की जगह जहां पर वो वोग करते हैं. First paragraph, Neighborhood Services. We are surrounded by people who make our lives easy to live. They give us sense of safety and comfort. हम ऐसी जगह रहते हैं जहां चारों तरफ हमारे लिए easy हो रहना और सुरक्षा हो हमारी और us comfort हो. किसी तरह की हमें कोई परिशानी नहों. They provide service in marketplace, hospital, dispensary, school, police station, park, post office and bank etc. These services they provide us are called neighborhood services. Let us learn more about them and their place of work. ऐसी जगह रहना चाते हैं, ऐसी जगह हम लोग रहना पसंद करते हैं, जहां पर हमारे आसपास marketplace हो, hospital हो, post office हो, school हो, bank हो, police station हो. तो जिससे क्या हैं, इन सब जगह हो, जो हमारी रोज मर्रा की जगह हैं या जहां हमें जरूरी होता है जाना, तो यह सब चीज़ें अगर हमारे नेरवाइ होते हैं, तो हमारे लिए रहना easy और comfort हो जाता है. safety भी हो जाती है और comfort भी हो जाता है, तो ऐसी चीज़ें जहां पर हम रहते हैं, जो यह सब places हमारे आसपास होते हैं, तो उसे अपन बोलते हैं, नाइबर होरोड services, अब इसमें सबसे पहले बात करेंगे हैं, marketplace, VC grocer and green grocer and shopkeeper in the marketplace, they sell things of our daily needs, हम जब market में जाते हैं, तो हम क्या दे दूसरी दुकाने हैं, और जहां पर क्या हैं, और कुछ ऐसी दुकाने हैं, जहां पर हमारे डेली की चीज़ें मिलती हैं, grosser, sales, sales, cooking, oil, spices, milk, bread, butter, etc, green, grosser, shell, fresh fruit and vegetable, जो सबजी वाला और जो दूसरा होता है, दुकान दर, वो क्या बेचते हैं, दाले, तेल, मसाले, bread, butter, milk, ज चीज़े होते हैं, foods and vegetables, वो सब चीज़ें में मार्केट में easily मिल जाती हैं, तो ऐसी चीज़े क्या हैं, हमें अपने नाइबर, अपने प्रोस में अपने आसपास चीज़े होते हैं, क्योंकि सबजी खाना तो अपन रोज खाएंगे, तो दूद अपन रोज पीएंगे, तो सब्सक्राइब होते हैं, तो आगे चलते हैं, नेक्स चेप्टर पर स्टूडेंट, कम और नेक्स पेज, पेज नेमबर 50, हॉस्पिटल, अब हम हॉस्पिटल के बारे मात करेंगे, वी विजिट आ हॉस्पिटल वेन वी फॉल इल, और फॉर अवार रियागुलर चेकप इन the hospital, we are helped by doctor, nurse and other hospital staff, हम hospital यृण सब्सक्राइब हो जाते हैं, जब हम बेमार हो जाते हैं, या हमारी तबीत खराव हो जाते हैं, हमारा routine चेक अप के लिए हम लोग hospital जाते हैं, और वहां पर कौन, doctor, nurse, और जो hospital का staff होता है, हमारी help करता है, most facility have hospital, dispensary, a dispensary is a place where a patient can visit doctor and get मेडेसें अधैसे जग्षी जगा होती है यह ऄस्पिटल में जहां पर पिशेंट जाते हैं और यह ने जी यहां परस सुराइब ही जब जो हम दॉक्तों जाते से की दिच जैब घ्रुट ऑब जाते है anh अपरेशन ऑल्सो टेक प्लेस फियर वैन फेशेंट आर इन सीजेस कंडिशन और हस्पिटल में क्या होता है डर पेशेंट्स के लेटने के लिए बैड होता है रूम्स होते हैं जिसमें कि वह रात को रोक सकें और जैसे कभी किसी पेशेंट की सीरियस कंडिशन हो जाती है तो 수업 हमने पड़ा marketplace दैन and hospital दैन नाओ भी ओन हुझाई हम जाते हैं स्कूल हमारे लिए जान बहुत अच्छी बात होती है वच्छों के लिए स्कूल में हम जाते हैं पढ़ाई करने के लिए बहुत सी बाते हैं टीचर से सीखने के लिए डिसीब्लेन सीखने के लिए अपको मैंटेन रखने के लिए मैनर सीखने के लिए so we study at a school here teacher teachers and principal is the head of the school school में क्या है teacher और principal क्या teacher होते हैं जो कि हमें पढ़ाते हैं principal होते हैं जो कि school के head होते हैं the school is maintained by a caretaker school को maintain करके रखा जाता है caretaker की दिवारा post office next service की बात करेंगे post office a post office is a place where letter are received then and then sent out to their destination a postman deliver letter and parcel to above the step other post office staff short the letter based on the address written on them we can also buy stamp envelope postcard and in land letter for sending our messages post office में क्या होता है post office में हमारे जो letters हैं वहां हम अपने letter को post करते हैं और वहां से अपने letter हम receive भी कर सकते हैं और वहां से हम envelope stamp postcard in land letter यह सब चीज़े हम अपना भीज़ सकते हैं अपने relative या friends को अब बात करते हैं next police station a police station is a place where we can complain regarding any law and order problem police station एक ऐसी जगा होते हैं जहां पर अगर हम किसी से परेशान हैं तो वहां पर हम उससे अपनी महां पर call complaint कर सकते हैं उनकी हम अपनी उनकी complaint हम police station में कर सकते हैं come on next page children page number 51 and each equal in locality is looked after by a particular police station the police station help in catching thieves and thugs they keep us safe and should we help the police in carrying out their duty police station हमारे किस लिए होता है चोर को पकड़ने के लिए टकेट को पकड़ने के लिए और हमारे गर में चोरी होने से बचाने के लिए police होती है हमें care करने के लिए हमारे आगे अगर जैसे हम कहीं जा रहे हैं तो हमारे रक्षा करने के लिए police station होता है कर्दा ग्रीन एरिया फुल अप्लांट इन अलोकलिटी अगार्ण वाकार्ट तु मेग पार्ट बीटीफल एंड फ्लावर एंड ट्री a sweeper keep the park clean children can go play they are while elder can walk in the park to maintain good health हम पार्ट किस लिए जाते हैं वहां enjoy करने के लिए खेनने के लिए लेकिन वहां पे जो gardener होता है वो क्या करते हैं पार्ट को maintain करके रखते हैं उसके cleaning करके रखते हैं उसे maintain रखते हैं flower और planting को flowers को और trees को जिससे की हम जो garden है बहुत सुन्दर दिखाई देता है इसलिए हम लोग garden जाते हैं थाकि हम लोग वहां पे fresh air ले सकें walk कर सकें और children's play कर सकें नेक्स्ट अब हम बात करेंगे bank a bank is a place where you can your money save the bank open your account and bank in the maintain it you can withdraw your money और writing a check by using ATM card anytime bank किस लिए होता है अपनी money को safe रखने के लिए और जब कभी हमें money के requirement होती है तो हम उसको check के थूँ या ATM card के थूँ निकाल सकते हैं कभी भी किसी वक्त ATM card कर यूज कर सकते हैं all these neighborhood services and the people people working in them are for our benefit so we should help in making these service better co operating with these people फिर जब हम अपने पड़ोस में अपने जब हम कभी मतलब जैसे हमें कभी काम होता है या कोई और चीज होती है तो उसकी जब हमें जरुवत परती है तो हमारे जो neighbor होते हैं वह हमारा support करते हैं हमें cooperate करते हैं तो इसलिए हमें अपने नइब की जरुवत होती है मैंटेनिंग नाइबर हुट सर्विस नाइबर हुट सर्विस को मैंटेन कैसे रखना चाहे वी शूट मैंटेन law and order हमें कानून मानना चाहे वी शूट फॉलो रूल्स और रूल्स को फॉलो करना चाहे वी Soft spoken, well behave with the people who help us. जो भी कोई हमारी मदद कर रहा है या नहीं भी कर रहा है, तो भी हमें soft spoken, यानि की नमरता से अराम से बात करने चाहिए, प्यार से तमीज से बात करने चाहिए. So, come on student, next page. So, student complete this chapter. Now, come on the question answer. Question number one is, take the correct option. Grocer, green grocer, sale fresh fruit or vegetable, grocer. Next, the place to buy eatable and article of daily use is market, hospital market. Next, people go to place station park for morning walk. Next, we can buy stamp cyrl from the post office stamp. We can keep our money and valuable safe in a police station bank bank. Come on the next question student, true, false. When you are sick, you go to the bank, no, false. Next, a policeman sale vegetable, false. We buy postcard, inline letter from post office, true. Neighborhood services are not important to us, false. We should maintain our neighborhood services, true. Okay, student, next question. A grocer sale fruits and vegetable. F, R, U, I, T, S. Fruits and vegetable. V, E, G, E, T, A, V, L, E, S. Okay, next, doctor and nurse treat patient at hospital. H, O, S, T, I, V, A. H, O, S, P, I, T, A, L. Okay, next, a school is governed by caretaker. c-a-r-e-t-a-k-e-r next d-dash catch thief and thongs smag of police p-o-l-i-c-e next a-dash open our account in a bank banker b-a-n-k-e-r so student complete this chapter thank you if you like this video subscribe my channel thank you